नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन सा injection kitne degree ke angle par लगाना चाहिए। अलग अलग प्रकार के injection होते हैं। जब भी शरीर में हम लगाते हैं तो एक कन्फ्यूज़न सा रहता है कि कौन सा injection kitne degree ke angle par लगाना चाहिए। तो injection जो होते हैं, intramuscular injection, intravenous injection, subcutaneous injection, intramuscular और इंट्राडर्मल injection होते हैं। तो अलग अलग प्रकार के injection होते हैं। इन्हीं injection को बॉडी में किस angle पर लगाते हैं वो इस वीडियो में हम कम्प्लीटली बात करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिएगा, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। मैं हूं आपका दोस्त Prajapati Vikas, pharmacist and drug consultant. चलिए बात करते हैं injection को kitne degree ke angle par lagate hain. उससे पहले आप समझिए दोस्तों कि जो हमारी त्वचा की परत होती है वो चार प्रकार की परत होती है। पहली परत या लेयर जिसको एपिडर्मिस बोलते हैं, दूसरी उसके नीचे होती है डर्मिस, तीसरी लेयर होती है सबक्यूटेनस टिश्यू और चौथी होती है मस्कुलर लेयर होती है, मसल्स होती हैं। तो जो भी हम injection लगाते हैं इन्हीं चार लेयर्स के अंदर या परत के अंदर लगाते हैं, त्वचा की परत के अंदर। सबसे पहले injection की बात करते हैं intramuscular injection. Intramuscular injection जो कि मसल्स में लगता है, इसीलिए इसको intramuscular injection बोलते हैं। और ये injection दो जगह पर लगाया जा सकता है। साइट ऑफ injection कौन-कौन सी हो गई इसकी, एक तो कंधे पर ये लगता है और दूसरा हिप पार्ट पर लगता है। हिप पार्ट पर injection kaise lagate hain और कंधे पर injection kaise lagate hain, इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है। तो आप इसका जो वीडियो है, आपको इसका वीडियो का लिंक आई बटन में ऊपर या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाके आप इसको देख सकते हैं। तो intramuscular injection 90 degree ke angle par lagte hain, 90 degree का angle. और दूसरा जो injection होता है वो होता है सबक्यूटेनस injection, जो कि 45 degree ke angle par lagta hai. सबक्यूटेनस injection त्वचा की तीसरी लेयर में लगते हैं और ये सबक्यूटेनस टिश्यू के अंदर लगते हैं। तो 45 degree ke angle par subcutaneous injection को लगाया जाता है। तीसरे injection की बात करते हैं इंट्राडर्मल injection. इंट्राडर्मल injection जो कि त्वचा की दूसरी लेयर में लगते हैं और ये 15 degree ke angle par लगा सकते हैं। 10 से 15 degree ke angle के बीच में ये injection लगा सकते हैं। उसके बाद लास्ट में अगर हम बात करें तो वो injection होता है इंट्रावीनस injection. इंट्रावीनस injection जो कि वेन्स में लगता है और ये injection kitne degree ke angle par lagta hai, ये injection 25 से 30 degree ke angle par lagta hai, यानी 25 से 30 degree ke angle के बीच में इंट्रावीनस injection लगाया जाता है और ये injection वेन्स में लगता है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि जो अलग-अलग प्रकार के injection होते हैं, जैसे कि intramuscular injection 90 degree ke angle par lagta hai, इंट्रावीनस injection 25 से 30 डिग्री के angle के बीच में लगता है और इंट्राडर्मल injection 10 से 15 डिग्री के angle के बीच में लगता है और सबक्यूटेनियस injection 45 degree के angle पर लगता है। तो अलग-अलग प्रकार के injection होते हैं, अलग-अलग साइट होती है, अलग-अलग जो injection होते हैं वो अलग-अलग डिग्री के angle पर लगते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखेगा। धन्यवाद।